तो चलो बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो कि इसमें क्या कहते हैं कि ये satellite is orbiting around the earth close to the earth surface, a particle is projected from the satellite to escape from the surface of earth और the escape velocity from the earth is v है। तो ये कहते हैं, uh, its speed with respect to satellite, मतलब अगर देखो ऑर्बिटल स्पीड ऑफ satellite वो तो फिक्स है, this is the velocity of the satellite, this is the velocity of the satellite, ठीक है। और यहाँ पर जो पार्टिकल प्रोजेक्ट हुआ है, मान लो भी इसके वेलोसिटी से प्रोजेक्ट हुआ है और ये अर्थ के रिस्पेक्ट में, ये this is the basically velocity of the particle, तो ये पार्टिकल की वेलोसिटी है। ये जो एंगल थीटा है इनके बीच का, ये एंगल एक अननोन है, that is unknown, it is not given in question, not given, not given in question. तो ये क्वेश्चन में बताया ही नहीं गया कि एंगल मैं कितना लूँ बच्चों। तो थीटा या तो वैल्यू जीरो होगा, थीटा 180 होगा, या थीटा 90 हो सकता, कुछ भी हो सकता है, एनीथिंग, ठीक है ना। तो कुछ भी हो सकता है, थीटा बताया नहीं गया। तो जब थीटा बताया नहीं गया तो अगर मैं यहाँ पर इक्वेशन लिखता हूँ कि escape velocity of the particle with respect to satellite is equal to velocity of particle minus velocity of satellite, ठीक है। तो यहाँ पर velocity of the particle with respect to satellite है, वेलोसिटी ऑफ द पार्टिकल का square plus velocity of satellite का square minus two velocity of the particle plus velocity of satellite, सब कुछ क्या है अंडर रूट रहेगा। तो ये जो, आ, आ, कॉस थीटा इनके बीच का एंगल, तो ये जो वेलोसिटी है वो इसके वेलोसिटी, वेलोसिटी ऑफ मतलब escape velocity of the particle, escape velocity of object with respect to satellite के ऑर्बिटल वेलोसिटी, escape velocity plus orbital velocity minus two escape velocity orbital velocity cos theta, सब कुछ अंडर ऐसा कुछ। तो जो escape velocity of particle with respect to satellite है वो या तो देखो वो किस पे डिपेंड करता है, तो ये बेसिकली डिपेंड किया, अब याद करो रिजल्टेंट वेक्टर, दो वेक्टर का रिजल्टेंट, ये वाला जो वेक्टर आया है वो वेक्टर इसके वेलोसिटी से ऐसे कुछ बताया नहीं जा सकता क्योंकि एंगल नहीं, दिया नहीं है, तो एंगल दिया नहीं है तो ए और ये, ये सब सही नहीं हो सकते क्योंकि स्पीड जो है ये velocity of the particle with respect to satellite skip करने का वो लेस देन भी हो सकता है, ग्रेटर भी हो सकता है और इक्वल भी हो सकता है, ये भी पॉसिबल है, ठीक है, ये भी पॉसिबल है, ये भी पॉसिबल है और ये भी पॉसिबल है, ठीक है। बट जब एंगल बताया ही नहीं गया, ठीक है, तो हम किस पे मतलब सब कुछ एक ही, एक ही है, तो ये क्या है कि depend upon the angle of projection, कुल मिला के एंगल ऑफ प्रोजेक्शन पे डिपेंड करता है। विल बी लेस देन, तो जब एंगल बताया नहीं गया तो मैं कंफर्मेशन के साथ कैसे कह सकता हूँ, ठीक है ना, मतलब कंफर्म करा ना, होगा ही होगा। May be less than, may be greater than, may be equal than रहता तो ये ऑप्शन सही होता। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। Thanks for watching this video.